आपका civil servicePur channel में। सो एवरीबॉडी, आज के टोटल पाँच सेगमेंट के करंट अफेयर हैं। सो आई होप कि आप इसको बिल्कुल लाइक करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो भी डिस्कशंस होता है वन टू वन डिस्कशंस होता है, one to one line discussions होता है। सो प्लीज़ छोटा सा शॉर्ट नोट्स भी आप लेकर बैठिए तभी video देखिए, अदरवाइज इसको आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हैं तो ना ही मैगजीन का बेनिफिट होने वाला है, ना ही किसी video का बेनिफिट होने वाला है। सो प्लीज़ छोटा सा शॉर्ट नोट्स भी बनाने की हैबिट लाइए, तभी कोई भी जो करंट अफेयर कंटेंट है वो उपयोगी हो पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो पहला क्वेश्चन है कि किस केंद्रीय मंत्रालय ने performance grading index for district यानी पीजीआईडी की रिपोर्ट प्रकाशित की है? ओके, सो राइट आंसर है शिक्षा मंत्रालय। ठीक है, सो शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग ने वर्ष 2020-21 और 21-22 के लिए जिलों के लिए प्रदर्शन ग्रेडिंग इंडेक्स पीजीआईडी की संयुक्त रिपोर्ट प्रकाशित की है। यह रिपोर्ट गहन विश्लेषण के लिए एक सूचकांक स्थापित करके जिला स्तर पर स्कूली शिक्षा प्रणाली के प्रदर्शन का मूल्यांकन करती है। इसमें पूरे भारत में 2020-21 के दौरान 742 जिलों और 2021-22 के दौरान 748 जिलों का वर्गीकरण वर्गीकृत किया है। तो याद रखना ये रिपोर्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ इस रिपोर्ट के कंटेंट को भी आपको याद रखना है कि रिपोर्ट क्या-क्या काम करता है, किस-किस व्यू से, किस-किस डायरेक्शन से आ, अपने को संपादित करता है। ठीक है, और किसके तहत, तो शिक्षा मंत्रालय। चलिए चलते हैं सेकेंड क्वेश्चन पे। कॉम्पटन बेल्कोविच किस खगोलीय पिंड से सुदूर भाग पर ज्वालामुखी परिसर है? ठीक है, सो राइट आंसर है चंद्रमा। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ये नाम याद रखना, कॉम्पटन बेल्कोविच। ठीक है, सो यह खोज चंद्रमा के सुदूर हिस्से पर पिछले ज्वालामुखी विस्फोटों की समझ को मजबूत करती है। सो भी अच्छी बात यह है कि चंद्रमा जो chandrayaan3 है, ये डेट याद रखना, chandrayaan3 इसका जो लॉन्चिंग डेट है वह 14 जुलाई है। ओके, और चंद्रमा पे पहुंचेगा कब? सो 23 जुलाई को सॉफ्ट लैंडिंग के थ्रू ये लैंड करेगा। ओके, और सॉफ्ट लैंडिंग कहाँ पर? दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव पे। एक बहुत बड़ी बात है कि 23 जुलाई को भारत के नाम से एक कीर्तिमान डे माना जाएगा, क्योंकि पूरे विश्व में अभी तक किसी ने चंद्रमा के साउथ पोल पे लैंडिंग नहीं किया है। सबसे बड़ा कारण क्या है? चंद्रमा का जो साउथ पोल की ज़मीन है वह काफ़ी उबड़ खाबड़ है। ठीक है, उबड़ खाबड़ है। सेकेंड कारण क्या है कि वहाँ पर जो सनलाइट है उसकी अनुपस्थिति है। और थर्ड कारण क्या है कि वहाँ का टेम्परेचर माइनस दो सौ तीस डिग्री सेल्सियस है। तो इस कारण से पूरे विश्व में अभी भी कोई देश साउथ पोल पर लैंडिंग नहीं कर पाया है और न ही किसी तरह से वहाँ पर अपनी एक्सेस को बना पाया है। 23 जुलाई को चंद्रयान 3 वहाँ पर जब सॉफ्ट लैंडिंग करेगा तो भारत के नाम से यह विश्व का सबसे बड़ा कीर्तिमान डे माना जाएगा। सो आई होप कि आप इसके बारे में बिल्कुल अच्छे से जान चुके होंगे। अगर बिल्कुल चंद्रयान फर्स्ट, चंद्रयान सेकंड और चंद्रयान थर्ड के बारे में जानना चाहते हैं तो video प्रॉपर रूप से अपलोड हो चुका है, आप बिल्कुल वहां से जा कर के अवेयरनेस ले सकते हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। Wilson little penguin, Wilson little penguin के अवशेष किस देश में खोजे गए हैं? सो राइट आंसर है न्यूजीलैंड। ओके, सो वैज्ञानिकों ने हाल ही में न्यूजीलैंड में दो जीवाश्मों की खोज की है जिसमें कि सबसे छोटी ज्ञात विलुप्त पेंगुइन प्रजाति की अवशेष मिले हैं। ये नाम याद रखना, विल्सन लिटिल पेंगुइन। ओके, जिसे विल्सन्स लिटिल पेंगुइन यानी यूडिप्ला विल्सनाई भी कहा जाता है। तो ये आप इसका सेकेंड नाम भी यूडिप्लोटा विल्सनाई भी आप याद रखना, ठीक है। अब बाकी इसको एक नॉर्मल भाषा में, बोलचाल की भाषा में विल्सन लिटिल पेंगुइन भी कहते हैं, ठीक है। कहाँ पे मिला है? न्यूजीलैंड में, चूँकि ये विलुप्त हो चुकी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शीर्ष यानी C E E R S one zero nine one zero one nine नामक आकाशगंगा में सबसे दूर सक्रिय super gas massive black hole की पहचान की है? सो राइट आंसर है नासा। आप चित्र में भी आप देख सकते हैं, ठीक है, कि किस अंतरिक्ष एजेंसी ने C double E R S one zero one nine नामक आकाशगंगा में सबसे दूर सक्रिय सुपर मैसिव ब्लैक होल की पहचान की है। सो नासा ने किया है, ठीक है। तो आई होप कि आप इसको बिल्कुल समझ गए कि क्या है। ओके, सो नासा के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने सक्रिय सुपर मैसिव ब्लैक होल की पहचान की है, जो इसे अब तक खोजा गया सबसे दूर वाला ब्लैक होल बनाता है। सो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो इस ब्लैक होल की मेज़बानी करने वाली आकाशगंगा C double E R S one zero one nine बड़े विस्फोट के बाद से 570 मिलियन से अधिक वर्षों से जीवित है, ठीक है। तो इसको भी आप याद रखना कि इस टेलीस्कोप का इस्तेमाल किया गया है, ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, यहाँ पे थोड़ा सा नासा के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। सो देखिए, जो नासा है इसका स्थापना 29 जुलाई, ओके, 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को यानी 58 में यूएस में किया गया था। इसका अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। Clear. So National Aeronautics and Space Administration इसका फुल फॉर्म होता है। तो आई होप कि नासा के बारे में एक छोटा सा व्यू हमने जान लिया। और नासा की बात किए हैं तो थोड़ा सा इसरो के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इसका स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर यानी 1969 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखना, बेंगलुरु कहाँ पे है? कर्नाटक में। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट। ये आप ना, ये जो आकाशगंगा का नाम है इसको प्लीज़ आप याद रखना, C double E R S one zero one nine. Okay, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 और लास्ट है, वैज्ञानिकों ने किस ग्रह पर फास्फीन के निर्माण की खोज की है? सो राइट आंसर है शुक्र। ओके, ये देखिए सूर्य हो गया और ये हो गया बुध, ये है पृथ्वी और ये है शुक्र। तो पृथ्वी से सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो वह है शुक्र। और पृथ्वी से सॉरी सूर्य से सबसे नज़दीक कौन सा है? तो वह है बुध। ये भी आपको याद रखना है। चलिए आते हैं क्वेश्चंस पे। सो पृथ्वी पर ढीले हाइड्रोजन्स की कमी से फास्फीन का निर्माण होता है, जिससे पता चलता है कि अन्य ग्रहों पर इसका अस्तित्व जीवन का संभावित संकेत हो सकता है। वेल्स में कार्डिफ विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों की एक टीम ने शुक्र पर जीवन की खोज में एक नए विकास की घोषणा की है। अब उन्होंने अपने पिछले निष्कर्षों की तुलना में ग्रह के वायुमंडल में अधिक गहरे स्तर पर फास्फीन का पता लगाया है। सो इसलिए ये क्वेश्चन चर्चा में आया था। तो आई होप सो हमने इसके बारे में जान लिया। अगर शुक्र के बारे में कुछ बात करनी हो ना, तो देखिए शुक्र और वरुण याद रखना, शुक्र और अरुण ऐसे दो ग्रह हैं जो कि दक्षिणावर्त यानी पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिणावर्त यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं। जो बाकी ग्रह है ना, बाकी ग्रह वह पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं। तो ये भी आप स्पेशल याद रखना शुक्र के बारे में। अब बाकी जो भी कंटेंट था आपको क्या इसमें बेहतर लगा, क्या सुधार किया जा सकता है, कंटेंट आपको कैसा लगा, सो प्लीज़ अपनी सलाह को कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। सो टोटल ये पांच क्वेश्चन था जिसपे कि हमने बिल्कुल वन टू वन डिस्कशंस किया है, लाइन टू लाइन डिस्कशंस किया है। सो एवरीबॉडी चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेगमेंट में। Thank you so much watching.